आज के वीडियो में हम लोग स्मार्ट मनी के कुछ कॉन्सेप्ट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे एंड फिफ्टीन ऑफ दिसंबर को हमने एनसीसी को ट्रेड किया था। उस ट्रेड का वीडियो हम अपलोड नहीं कर पाए थे बिकॉज काफ़ी लेट हो चुका था एंड किसी दूसरे काम में भी हम व्यस्त थे, जिस वजह से यहाँ पर समय नहीं मिला। तो उस ट्रेड को भी हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। सो दो चीज़ें रहेंगी, ट्रेड डिस्कशन भी होगा और उसके बाद में फिर अपना जो मेन कॉन्सेप्ट है स्मार्ट मनी के तीन चैप्टर्स हम आपको बताएंगे, तो उसको बहुत अच्छी तरह से समझने की कोशिश कीजिएगा। Hello and welcome to the studio traders. NCC को आज के दिन हमने ट्रेड किया था। कल अपने प्राइवेट ग्रुप में हमने इस स्टॉक को दिया था एनसीसी को, एंड एक दूसरा स्टॉक था। सो जो सेकंड स्टॉक था उसमें तो अच्छा खासा प्रॉफिट हम लोगों ने बुक किया था, बट एनसीसी के अंदर हमने स्टॉप लॉस दे दिया था बिकॉज एनसीसी के अंदर हमें करना था भाई, और कल ये नीचे की दिशा में गिर गया था। सो कल स्टॉप लॉस चला गया। बट कल जो इसका डाउन मूव था आज वही मूव कंटिन्यू हुआ। कल इसके अंदर lower lows and lower highs लग रहे थे। चौक मॉडल का यूज़ करते हुए आज हमने एनसीसी को ट्रेड किया था। सो एक ठीक ठाक प्रॉफिट हमने इसके अंदर से निकाला। डे टाइम फ्रेम पर जब हम इसको देखेंगे ना तो कल एक बहुत बड़ी रिजेक्शन कैंडल बनी थी। अब ओवरऑल तो ये बोला जा रहा है कि एनसीसी भी हंड्रेड रुपीज़ टच करेगा, लेकिन है तो बुलिश ही, बट यहाँ से देखिए इसके अंदर कल के दिन रिजेक्शन आया। ओवरऑल देखेंगे तो वॉल्यूम्स लगातार इंक्रीज हो रही हैं, प्राइस भी अपसाइड की तरफ जा रहा है, बट हो क्या सकता है कि प्राइस थोड़े दिन तक कंसोलिडेट करे। ब्लैक वाली कैंडल के नीचे, लाइन के नीचे प्राइस में भी कंसोलिडेट करने के बाद में अपसाइड की तरफ इसका ब्रेकआउट हो। सो एक रिट्रेसमेंट के ज़रिए हमने एनसीसी को आज के दिन ट्रेड किया था। एंड वापस से देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर आएंगे, कल के जो मूव्स हो रहे हैं, ये जो हमने जिगजैग पैटर्न्स ड्रॉ किए हुए हैं एंड हाईलाइट जो सर्कल्स हैं, ये मेजर पॉइंट्स हैं। सपोर्ट्स तो कल से ब्रेक हो रहे थे और उन्हीं सपोर्ट्स के ब्रेकआउट आज भी कंटिन्यू, रिट्रेसमेंट के बाद में ट्रेड एग्जीक्यूट। ट्रेड बुक अपनी ओपन करते हैं। सो यहाँ से सीधे पोजीशन बुक में मोबाइल की स्क्रीन की रिकॉर्डिंग्स हम साइड में लगा देंगे। सो पोजीशन बुक ओपन करते हैं। पोजीशन बुक में ओवरऑल आप देख सकते हो twelve thousand six hundred and seventy five rupees का ओवरऑल अपना प्रॉफिट है आज के सेशन में। और देखा जाए तो एनसीसी है तो हालांकि छोटा ही स्टॉक, बट छोटे स्टॉक्स को इतना हम ट्रेड करते रहे हैं, बट एनसीसी की जो पोटेंशियल है उसको देखते हुए मन हुआ कि हम इसको ट्रेड कर सकते हैं बिकॉज छोटी छोटी कैंडल्स भी बन रही है, बट वो zero point four zero, zero point five zero percent की कैंडल फॉर्म हो रही हैं। स्टॉक के मूवमेंट्स अच्छे थे, सो इस वजह से हमने एनसीसी को ट्रेड किया था। ऑर्डर बुक अपनी ओपन करते हैं। सो ऑर्डर बुक में ओवरऑल आप देख सकते हो सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड क्वान्टिटीज़ थी। इतनी ज़्यादा क्वान्टिटीज़ इसी वजह से क्योंकि प्राइस कम है। अब नाइन्टी रुपीज़ का स्टॉक है तो आ ही जाती हैं। इसको रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार। सो इसके अंदर हमने जो अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, शॉर्ट सेलिंग की थी नाइन वन पॉइंट सेवेंटी फाइव पर शॉर्ट सेलिंग की थी, स्टॉप लॉस नाइन टू टू जीरो का था एंड प्रॉफिट्स एटी नाइन के अराउंड एटी नाइन पॉइंट एट जीरो पर हमने प्रॉफिट्स अपने बुक कर लिए थे। वापस से पोजीशन बुक में चलते हैं एंड ट्वेल्व थाउजेंड का प्रॉफिट है। देखिए आज के सेशन में हम तीन स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे, उसको बहुत आराम से ध्यान से कंसंट्रेट होकर के सुनिएगा, बहुत हेल्प करेगा। एंड किस वजह से हमने एनसीसी की हमारी ओवरऑल एनालिसिस क्या थी, इसको भी आगे चल करके डिस्कस करते हैं।
How to track smart money, like ज़रूरत ही क्यों पड़ती स्मार्ट मनी को ट्रैक करने की, इन सारी चीज़ों का यूज़ क्या है। हम इस टॉपिक के ऊपर नहीं जाएंगे कि स्मार्ट मनी इस वर्ड का यूज़ सबसे पहले किसने किया। स्मार्ट मनी एक्चुअली होता क्या है, तरह तरह के मिथ्स हैं, बड़ा बड़ा पैसा जिसने लगा दिया, हमारे इंस्टीट्यूशनल्स हो गए, ब्रोकरेज हाउस हो गए, फंड्स हो गए, बैंक्स हो गए, स्मार्ट मनीज। कहीं ना कहीं बात सही भी है, बिकॉज जब शुरुआती फेज में हम लोग पहुंचते हैं मार्केट में, उस वक्त स्मार्ट मनी किसको बोला जाता था? So the terms smart money comes from gamblers that had a deep knowledge of the sports, they were betting on an insider knowledge. Insider knowledge के अकॉर्डिंग जो लोग प्ले कर रहे हैं, that the public was unable to tap in. कुल मिलाकर के इनसाइडर नॉलेज जिसके पास होती थी, जो कंपनीज के बारे में कुछ बहुत नॉलेज ऐसी रखते थे जो कि आम पब्लिक को नहीं पता, और उनसे पहले वो एक्शंस ले रहे हैं, वो कोई भी हो सकता। इन्हीं को स्मार्ट मनी कहा जाता था पहले के टाइम में। अब आजकल जब सब कुछ इतना मॉडर्नाइज हो चुका है, चार्ट्स, ब्रोकर्स, सब कुछ, उसमें भी इस स्मार्ट मनी का यूज किया जाता है। स्मार्ट मनी एक बहुत बड़ा, एक बहुत ह्यूज कॉन्सेप्ट है। लास्ट वीडियो जो भी हमने अपलोड किया उसमें नीचे कमेंट था कि सर स्मार्ट मनी को फ्री में अवेलेबल मत करवाइए। सो स्मार्ट मनी कुछ ऐसा नहीं है कि हम 10 या 15 मिनट में हम आपको बता देंगे और बहुत कुछ आपको उसके बारे में नॉलेज मिल जाएगी। हाँ, शुरुआत हो सकती है, आपको मालूम होना चाहिए कि एसएमसी मतलब smart money concepts actually derive कैसे हुआ, कैसे इसका यूज़ किया जाता है मार्केट में, किस तरह से हम इसका यूज़ कर सकते हैं प्रॉफिट बनाने के लिए। कॉन्सेप्ट तो बहुत बड़े हैं, सभी लोगों को एसएमसी के बारे में मालूम है, लेकिन क्या आप सभी लोग प्रॉफिट बना पा रहे हैं? कहाँ पर एसएमसी का यूज़ होगा, intraday में हम लोग कैसे इसका यूज़ कर पाएंगे? अगर हम देखें तो ट्रेडिंग में स्टॉक्स के अंदर जब हम काम करें तो एसएमसी के कॉन्सेप्ट तो सेम रहेंगे, बट टाइम फ्रेम्स का बहुत बड़ा इशू आता है। डेरिवेटिव्स में जब हम लोग काम करेंगे तो टाइम फ्रेम्स का इशू आता है, कमोडिटी में यूज़ करेंगे तो टाइम फ्रेम का इशू आता है, करेंसी मार्केट में यूज़ करेंगे टाइम फ्रेम, और सबके कॉन्सेप्ट कुछ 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 हमें चेंज करने पड़ते हैं। और ये ऐसे ही नहीं हो जाएगा कि हमें पहले से मालूम है कि इसमें ये आपको टाइम फ्रेम रखना है, डेरिवेटिव्स में ये टाइम फ्रेम आपको रखना है, करेंसी में आपको ये टाइम फ्रेम रखना है। ये सब कुछ धीरे धीरे प्रैक्टिस करने से ही आता है। ऐसे तो बहुत सारे मेथड्स हैं जिसके थ्रू हम लोग स्मार्ट मनी को ट्रैक कर सकते हैं। तीन सबसे बेसिक और कॉमन ट्रैकिंग सिस्टम हम आपको बताएंगे जो कि बहुत ईजी है, ईजी टू फाइंड है और आप उसका यूज कर सकते हो अपने intraday ट्रेड एग्जीक्यूशन में। फर्स्ट होता है हमारा साइडवे प्राइस मूवमेंट, अभी समझेंगे इसको, aggressive activity and strong rejection. Sideway movement में हम लोग प्राइस का यूज करते हैं, स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन में हम लोग प्राइस का यूज करते हैं, एंड एग्रेसिव एक्टिविटी में सिंपली हम सिर्फ और सिर्फ वॉल्यूम एक्टिविटी का यूज करते हैं। सबसे पहला साइडवे, साइडवे प्राइस मूवमेंट के अकॉर्डिंग ये थ्योरी दी जाती है कि प्राइस जब तक आपका एक रेंज के अंदर है, जब तक प्राइस आपका एक रेंज में है, यहाँ पर एक्टिविटी बाहर की साइड में होगा।
देखिए साइडवे में
जैसे ही प्राइस हमारा ब्रेकआउट मारेगा, मतलब प्राइस इन रेजिस्टेंस एरिया से रिजेक्ट होते हुए प्राइस जैसे ही ब्रेकआउट मारे, या तो अप साइड में या फिर डाउन साइड में, तब इसके अंदर हम ये मान करके चलते हैं कि एक स्मार्ट मनी एंटर हो चुका है। बिकॉज स्मार्ट मनी को क्या चाहिए, एक बड़ा मूव चाहिए, वो कभी साइडवे में होकर के नहीं फंसेगा। जैसे ही प्राइस एक एरिया से बाहर निकलता है, यहाँ पर एक्चुअली हम लोग देखते क्या है, प्राइजेस के ब्रेकआउट आपको बड़े दिखेंगे, लेकिन इसके पहले की एक्टिविटी फिक्स होती है कि प्राइस आपका एक साइडवे जोन में होना चाहिए।
अगर प्राइस आपका साइडवेज जोन में है, यहाँ से ये बाहर की तरफ निकल रहा है तो मूव एक्सपेक्टेड है कि बड़े मूव्स होंगे और उसी के साथ में हम लोग भी इसके अंदर बैठेंगे। ये नहीं करना होगा कि प्राइस ब्रेकआउट हो जाएगा, चलो पहले मार देते हैं। ऐसा भी होता है, आपको लगेगा कि प्राइस ब्रेकआउट हो जाएगा, शायद ब्रेकआउट हो जाएगा, पहले Entry ले लें, हो सकता है बाद में मिले ना मिले, नहीं मिलेगा तो कोई बात नहीं, लेकिन फिर भी हम लोग हमेशा ये कोशिश करते हैं कि प्राइस ब्रेकआउट हो जाए पहले, इसके बाद में हम लोग इस जगह पर अपनी Entry की कंफर्मेशंस लेते हैं एंड स्मार्ट मनी के साथ आगे के जितने भी पॉइंट्स होते हैं इनको ग्रैब करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला सिम्टम होता है साइडवे मूवमेंट। जब तक प्राइस आपका एक साइडवे जोन में रुका हुआ है, वेट करो, वेट करो, वेट करो, और जैसे ही प्राइस आपका ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मारे ना, यहाँ पर आप अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। यहाँ पर यही माना जाता है कि जैसे ही प्राइस हमारा ब्रेकआउट मारेगा और जितना बड़ा ये एरिया होगा, जब तक जितना ज़्यादा प्राइस हमारा रुका रहेगा एक जोन के अंदर, ब्रेकआउट उतने ही बड़े और सक्सेसफुल ब्रेकआउट माने जाते हैं। सो, आपको इस तरह का, अब ये भी नहीं है कि जैसे ही आपने फर्स्ट चार्ट खोला उसके अंदर आपको ये मिल गया, एक दिन पहले आपको ये सारी चीज़ें देखनी पड़ेंगी, फाइंड करनी पड़ेंगी, आपको पूरी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी कौन सा ऐसा स्टॉक है जो कि एक साइडवे जोन में है, कहाँ पर स्मार्ट मनी के एंटर होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, हम उसी को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर लेंगे और तब इसको ट्रेड करते हैं। सो, अभी चार्ट्स के ऊपर भी इसको देखेंगे चल के हम लोग। Aggressive movement of volumes, drawing से और एग्रेसिव मूवमेंट ऑफ वॉल्यूम, ये जो टैग लाइन हमने लिखी है ना, इसी से आप समझ गए होंगे कि इसमें होता क्या है। वॉल्यूम एक नॉर्मल फेज में चलती रहेगी। अच्छा, वॉल्यूम नॉर्मल फेज में चल रही है, अब हम लोग इसको एक्ट नहीं करेंगे। जब हम देखते हैं कि प्राइजेस के अंदर वॉल्यूम्स ज़्यादा आने लग गई, किसी भी स्टॉक के अंदर हम देख रहे हैं कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए हैं, तब ये स्टॉक हमारा हमारी नज़रों में आता है, हम इसको वॉच लिस्ट में ऐड कर। एक चीज़ इसके अंदर होती है कि जिस भी स्टॉक के अंदर वॉल्यूम्स की एक्टिविटी हमें प्रीवियस कुछ डेज के मुकाबले हाई लगती है या फिर वीक या मंथ्स की वॉल्यूम्स का जब ब्रेकआउट होता है, तब हम लोग ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर एक्चुअली स्मार्ट मनी एंटर कर चुका है। जहाँ पर भी आप इस तरह की वॉल्यूम्स के ह्यूज ब्रेकआउट देखोगे, वैसे ही आप उस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर दोगे। अब यहाँ पर लेवल्स को किस तरह से मार्क करते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर रीडिंग कैसे करते हैं, Entry कैसे होती है, स्टॉप लॉस टारगेट, इस सब के ऊपर हम लोग, इन सब के ऊपर हम लोग डिस्कशन नहीं कर रहे हैं। ये सारे पॉइंट्स अगर आपको देखने हैं तो ऑलरेडी हमने जो वीडियोस अपलोड किए उनको जाकर के आप देखिए, बहुत सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अभी के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं कि कहाँ पर स्मार्ट मनी एक्चुअली एंटर कर रही है, उस एरिया को हम लोग कैसे पहचान सकते हैं। तो यहाँ पर हमने क्या बताया, प्राइस एक जोन में रुका हुआ है, अलर्ट हो जाइए। जैसे ही प्राइजेस के ब्रेकआउट होंगे आप यहाँ पर अपनी कंफर्मेशन के साथ Entry लोगे। एक चीज क्लियर होती है कि यहाँ पर स्मार्ट मनी एंटर कर चुकी है। अगर हम लोग इस तरह के ट्रेड्स को एग्जीक्यूट करते हैं तो चांसेस आर वेरी हाई कि ट्रेड हमारे फेवर में जाएगा। सेम चीज वॉल्यूम्स में, छोटी छोटी वॉल्यूम्स आ रही थी, मतलब एक नॉर्मल वॉल्यूम्स आ रही थी। अचानक से क्या हुआ है कि 1 लाख, 2 लाख, 3 लाख, 4 लाख, 50,000, 30,000, 8 लाख, इतनी वॉल्यूम्स आ रही थी और अचानक से 1 मिलियन, 2 मिलियन, 5 मिलियन, 1.5 मिलियन या 5.4 मिलियन इस तरह की वॉल्यूम्स आने स्टार्ट हो गए। इसको बोलते हैं एग्रेसिव मूवमेंट। मतलब कि इस जोन में बड़ी क्वांटिटीज पुटअप की गई हैं। अगर हम लोग इस एरिया को मार्क कर लें और यहाँ से ट्रेड अगर एग्जीक्यूट करें, लेवल्स फाइंड आउट कीजिए, प्राइस की रीडिंग कीजिए, आप ट्रेड मारो, ट्रेड आपका आपके फेवर में ही जाएगा। दूसरा होता है स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन। ये सबसे सिंपल होता है। हम लोगों का प्री डिफाइंड लेवल, देखिए ये नहीं होगा कि कहीं पर भी हमने कोई एक स्ट्रॉन्ग कैंडल देख ली। स्ट्रॉन्ग कैंडल का मतलब आप समझ रहे हो ना, सिंपली एक पिन बार। लास्ट वीडियो में भी हमने ये चीज़ डिस्कस की थी, एक पिन बार, पिन बार का अपोजिट डायरेक्शन में ब्रेकआउट होना। एक तरीका ये भी होता है कि पिन बार्स का हम लोग अपोजिट डायरेक्शन में ब्रेकआउट ढूंढते हैं। एक दूसरा तरीका होता है कि जिस डायरेक्शन में वो पिन बार बनी है उसी डायरेक्शन में हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करें। ये दो मेथड्स होते हैं। अब ये तो पिन बार की ट्रेडिंग के सिस्टम के ऊपर हम लोग फिर से चले गए, किसी भी एक पॉइंट पर और दूसरे पॉइंट पर डाइवर्ट हो जाने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता। तो जिस टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन कर रहे हैं उसी के ऊपर फिक्स होते हैं। ये दूसरी चीज़ है कि पिन बार को कैसे ट्रेड करेंगे, लेकिन दो तरीके होते हैं, कब हम लोग पिन बार के अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेड करते हैं और कब हम लोग पिन बार के डायरेक्शन में ट्रेड करते हैं। एक चीज़ कॉमन होती है स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन। इतना बड़ा स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन होगा, स्मार्ट मनी के प्रेजेंस के चांसेस उतने ही बढ़ जाते हैं। कहीं ना कहीं हम लोग ये मान के चलते हैं कि ट्रेड्स में अपॉर्चुनिटी फाइंड करने का अब ये टाइम आ चुका है, हमें जल्द से जल्द यहाँ पर अपना ट्रेंड आइडेंटिफाई करना होगा और स्मार्ट मनी के साथ में अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना होगा। अब एक एक करके हम लोग एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल में हमने देखा था कि प्राइस एक साइडवे मूव में है। यहाँ पर भी देखिए प्राइस क्या हो रहा है, एक साइडवे जोन में रुका हुआ। हमें इस तरह के जोन्स को पहचानना होगा। एक चीज आपने महसूस की होगी, आप जिस भी प्रोफेशन में काम करते हो शायद शुरू से उस प्रोफेशन में आप उतना परफेक्ट ना हो, बट काम करते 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 धीरे धीरे उसके अंदर आपको आसानी होने लगती है। आसानी इन द सेंस कि फर्स्ट डे में आप जिस तरह से काम करते थे शायद इतने आराम से नहीं कर पा रहे हो जितना कि आज चार साल या पाँच साल के बाद आप कर रहे हो। हर फील्ड में ऐसा होता है। ये चीज़ हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि अभी हमने हाइज और लोज मार्क कर दिए, ये इतनी आसानी से मार्क होने वाली चीज़ थोड़ी ना है। धीरे धीरे जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे तो एक टाइम आएगा कि आप इसमें कहीं ना कहीं अपने आप को एक बेटर फील कर पाओगे। अब जैसे देखिए प्राइस एक साइडवे जोन में चल रहा है, इसको आपको मार्क करना होगा। हो सकता है पहली बार में आप इसको सही से मार्क ना कर पाओ, लेकिन प्रैक्टिस के बाद में एक टाइम आएगा जब आप इसको सही से मार्क कर लोगे और आपकी मार्किंग को मार्केट रिस्पेक्ट भी करेगी। आपकी जिस मार्केट को मार्किंग रिस्पेक्ट नहीं करती या मार्केट रिस्पेक्ट नहीं करेगी, आप उसको छोड़ दोगे, कहीं ना कहीं गलत हुए हम चलने दो। एक जोन आपने मार्क कर लिया, अगर वो साइडवे है तो होने दो। हम तभी इसको ट्रेड करेंगे जब प्राइस हमारा हमारे जोन्स के बाहर की तरफ ट्रेवल करेगा। हम तब तक इसको देखेंगे जब तक प्राइस हमारा एक जोन में रुका हुआ है। जैसे ही प्राइस हमारे जोन को ब्रेकआउट मारेगा तब हम इसके अंदर ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। अब यहाँ पर देखिए थोड़ा सा सचेत होने की जरूरत है। प्राइजेस के मूवमेंट्स देखिए आप किस तरह के बन रहे हैं। प्राइस अपने लोस को ब्रेक करता हुआ आ रहा है, मतलब इस दिन जब मार्केट ओपन हुई है तो प्राइजेस ने अपने हाइस को प्रोटेक्ट किया है, यहाँ से भी यहाँ से भी, और ये अपने लोस को ब्रेक कर, हालांकि है ये पूरा साइडवेज जोन में ही, बट प्राइस में एक तरह के सपोर्ट्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। यहाँ पर भी देखिए ब्रेकआउट्स हुए थे, बट यहीं पर आकर के प्राइस हमारा रुक गया था। 915 की एक कैंडल बनी, प्राइस नीचे की तरफ आया और यहाँ पर ये रुक गया है। अभी प्राइस क्या कर रहा है, ऊपर की तरफ अगर इसको जाना है तो इसी रेंज से या तो ये ऊपर चला जाएगा, मे भी चांस है कि इस वाली लाइन को ब्रेक करके अगर ये नीचे गिरता है तो ये नीचे गिर जाएगा। वेट करेंगे हम, अगर प्राइस हमारे लेवल के नीचे आता है यानी कि इसके अंदर कहीं ना कहीं बड़ी क्वांटिटी आई है, ह्यूज क्वांटिटीज आई हैं, जिसको कि हम कॉमन लैंग्वेज में बोलते हैं स्मार्ट। अब देखिए ब्रेकआउट के बाद से प्राइस ने कितना बड़ा मूव दिखाया हमें।
अब यही कुछ छोटे छोटे सिम्टम्स होते हैं कि जिससे हम लोग स्मार्ट मनी को ट्रैक कर सकते हैं। एक लेवल बना लिया, प्राइस उस रेंज के अंदर घूम रहा है और जैसे प्राइस ने उस रेंज का ब्रेकआउट किया हम वहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। हम कभी भी एक जोन में चल रहे प्राइस में ब्रेक इन साइड की तरफ ट्रेड नहीं करेंगे। आपको स्मार्ट मनी के साथ ट्रेड करना है, हमेशा याद रखिए आपको ब्रेक आउट ट्रेड ही करना होगा, आप ब्रेक इन साइड ट्रेड मत करना। ब्रेक आउट साइड में ट्रेड करो प्रॉपर प्राइस एक्शंस देख लेने के बाद में। अब सेम चीज़ यहाँ देखनी है, प्राइस आपका एक रेंज में चल रहा है, हम लोग मार्क करके बैठे हुए हैं। जैसे प्राइस हमारा हमारी रेंज के या तो बाहर की तरफ अप साइड में या फिर डाउन साइड की तरफ ट्रेड मारेगा तभी हम इसके अंदर कोई एक्टिविटी करेंगे, अदरवाइज वेट करेंगे। एक स्मार्ट मनी के एंटर करने का वेट किया जाएगा हमेशा। सो, चलने देंगे प्राइस को इसी तरह से, या तो फिर ये ऊपर की दिशा में हमें ब्रेकआउट दिखा दे या तो फिर हमें नीचे की दिशा में ब्रेकआउट दिखा दे। नहीं होगा तब तक वेट करेंगे। ब्रेक इन साइड ट्रेड हम लोग नहीं करेंगे। ऐसा नहीं है कि प्राइस यहाँ पर गया हम ऊपर मार देंगे या फिर ऊपर गया तो नीचे की तरफ मार देंगे। प्रॉपर वेट, ब्रेकआउट, ब्रेकडाउन। कहीं ना कहीं ये रिटेलर्स की पहुंच के बाहर के इसके मूवमेंट्स हो रहे हैं। हमें और आप में ये चीज़ नहीं है कि हम इतने बड़े बड़े मूव्स लेकर के आए। अब अगर यहाँ पर स्मार्ट मनी है तो हम लोग बस उन्हीं की मदद लेंगे और यहीं से अपनी पोजीशंस को आगे की तरफ होल्ड करते हैं। सो एक सिंपल सी टेक्निक है, इसका यूज़ आप डेली बेसिस पर अपने intraday trading में करोगे ना, आपको बहुत हेल्प मिलेगी। कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है, धीरे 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 करके आप प्रैक्टिस करो। कुछ छोटी छोटी टेक्निक्स हैं उनको समझने का प्रयास करो। डेली हम वीडियो जो अपलोड करते हैं उनको समझने की कोशिश करो। class रिकॉर्डिंग्स के जो फ्री वीडियोस हम अपलोड करते हैं उनको देखो, बहुत सारी चीज़ें आपको समझने को सीखने को मिलेंगी। फ्री class जो होने वाली एक दिन की जो वर्कशॉप होगी अपनी, उसका भी एक्सेस जिन लोगों ने भी अकाउंट ओपन किया हुआ है उन सबको हम लिंक शेयर कर देंगे, तो जो एक दिन की class है वो भी होगी। काफ़ी सारी चीज़ें उसमें क्लियर करेंगे। लेकिन बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो class में कवर की जाती हैं, काफ़ी हेल्प मिलती है प्राइस एक्शंस में, और जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो उसमें भी एक तरह का कॉन्फिडेंस मिलता है। इस टेक्निक में सिंपली हम लोग वॉल्यूम्स का यूज़ करते हैं। काफ़ी सारे स्कैनर्स हैं और मैनुअली भी स्टॉक्स को निकाल सकते हैं। जिन भी स्टॉक्स के अंदर एवरेजिंग के अकॉर्डिंग वॉल्यूम्स काफ़ी ज़्यादा जनरेट हुई है, मतलब पिछले कई दिनों से ज़्यादा की वॉल्यूम है, इसका एक अपना एक क्राइटेरिया होता है, उस क्राइटेरिया के अकॉर्डिंग वॉल्यूम्स आपके पास आ जाते हैं। जिस भी स्टॉक्स में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं वो आपकी वॉच लिस्ट में ऐड हो जाते हैं। अब यहाँ पर देखिए पिछले कई दिनों तक इतनी वॉल्यूम नहीं आई, पिछले कई दिनों से इतनी वॉल्यूम्स नहीं आई है जितनी देखिए लास्ट के पीरियड्स में आई है। यहाँ पर अच्छी खासी वॉल्यूम्स है। अब क्या होगा, हम इस वाले जोन के पास में अपने एरियाज़ को मार्क करेंगे। जिस भी मेथड से आप डेली टाइम फ्रेम को अगर मार्क करते हो या फिर लोअर टाइम फ्रेम्स पर ही आप रीडिंग करना चाहते हो तो लोअर टाइम फ्रेम्स पर भी आप रीडिंग करो और हायर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग अपने लेवल्स निकालो। इसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ एक लेवल्स दिखाई पड़ेंगे, उस लेवल के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर मार्केट में मार्किंग करनी होगी। अब देखिए मार्केट ने क्लोज करते करते इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स यहाँ पर जनरेट की। सो कई सारी चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि ये वाले एक एरिया हम लोग मार्क कर सकते हैं। दूसरा मार्केट ने ओपनिंग के बाद में एक गैप फिल किया था, सो इस गैप को भी हम मार्क कर सकते हैं। अब क्या हो सकता है, या तो मार्केट हमारे इन दोनों लाइंस को ब्रेक करके प्राइस या तो सीधे नीचे चला जाए या तो फिर यहाँ से ऊपर की तरफ जाए, यही दो चीज़ें हो सकती हैं। यहाँ पर हमारा मेन काम क्या है कि वॉल्यूम्स, इतनी ज़्यादा जो वॉल्यूम्स आई हैं, अब इसके बाद में हम इसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर लेंगे, लेवल्स निकाल लेंगे। यहाँ पर आपको अपने ट्रेंड आइडेंटिफाई करने होंगे। प्राइस में भी चांस है कि यहाँ से आपका अप साइड की तरफ भी मूवमेंट दिखा सकता है और डाउन साइड की तरफ भी मूवमेंट दिखा सकता है। यहाँ यूज़ होगा आपका एंट्री का मेथड, आप किस तरह से अपनी एंट्री एग्जीक्यूट करते हो यहाँ पर, किस तरह से अपने ट्रेंड्स को, मतलब एक तरह से दिशा कैसे निर्धारित करते हो किसी भी एक स्टॉक की। इन सारी चीज़ों का बहुत महत्व बढ़ जाता है जब live मार्केट में हम लोग इन सारी चीज़ों का यूज़ करते हैं। लेकिन मेन चीज़ जो होती है कि इस तरह से फिर हम लोग वॉल्यूम्स के थ्रू स्मार्ट मनी को ट्रैक कर सकते हैं। जिस भी स्टॉक में, स्क्रिप्ट में आपको ज़्यादा वॉल्यूम आ रही है ना, उसको चुपचाप ऐड कर लो। ये समझ के चलो कि यहाँ पर कहीं ना कहीं स्मार्ट मनी का यूजेज या फिर स्मार्ट मनी इसके अंदर इन्वॉल्व है पर्टिकुलर किसी भी एक स्टॉक के अंदर। अब इस तरह की वॉल्यूम्स की मदद से क्या हो सकता है कि हम लोग एक तरफा मूव कैच कर सकते हैं, स्टॉप लॉस भी छोटा आता है और मूव भी हम लोग बड़ा कैच करते हैं। उस सिस्टम को डेवलप करना पड़ेगा, कैसे आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, किस तरह से चीज़ें आपको अपने इमोशंस पर कैसे कंट्रोल करना है, साइकोलॉजी को किस तरह से बिल्ड करनी है, सारी चीज़ें ही live मार्केट में एक साथ काम करती हैं। और किसी भी एक लेवल से अगर आप कमज़ोर हो तो बाकी के सारे लेवल्स भी कहीं ना कहीं आपके ऊपर हावी होने लगते हैं। ब्रिटानिया के एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स आई हैं, स्कैनर्स में आपको ऑटोमेटिक शो हो जाएगा कि किसी भी एक स्टॉक में वॉल्यूम्स आई हैं, तुरंत आप उसकी मार्किंग स्टार्ट कर दोगे। आपकी टेक्निक के अकॉर्डिंग अगर वो स्टॉक सही है तो मार्किंग्स के थ्रू आप आगे की रीडिंग उसके अंदर स्टार्ट करोगे। मार्किंग करने के इसके अपने कुछ नियम होते हैं, कुछ क्राइटेरिया हैं जिसको फुलफिल करना होता है। अभी एक एग्जाम्पल लेने के लिए सिंपल वे में हमने सिर्फ लो और हाई को मार्क कर दिया है। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, क्या हो सकता है, पॉसिबिलिटीज़ बहुत ज़्यादा हैं कि प्राइस को अगर अप साइड की तरफ जाना है तो इन स्विंग्स को ब्रेक करके, ये वाले जो स्विंग्स बने हैं इन्हें प्राइस ब्रेक करके और ऊपर की तरफ चली जाए, और नहीं तो फिर अगर नीचे गिरना है तो इस वाले स्विंग को ब्रेक करके प्राइस नीचे की तरफ आ जाए। कुल मिलाकर के ये माना जाता है कि अगर ज़्यादा वॉल्यूम आई है तो यहाँ पर स्मार्ट मनी ने एंट्री ली है। स्मार्ट मनी की प्रेजेंस हमें यहाँ पर शो करती है, या तो प्राइजेस के अंदर कोई बड़े मूव हो या फिर वॉल्यूम्स के अंदर कोई बड़े मूव हो। प्राइस काफ़ी दिन से एक साइडवे जोन में चल रहा था, अचानक से उसके अंदर ब्रेकआउट हो गया है। ये सारे ही सिम्टम्स हमें शो करते हैं कि कहीं ना कहीं प्राइस के अंदर बड़ा मूव होने के लिए रेडी है, तैयार है। उसके अकॉर्डिंग फिर हम यहाँ पर अपने डिसीजन लेते हैं। अब इस वाले जोन के पास में देखिए क्या हुआ है कि प्राइस ने हमारे लेवल को नीचे की तरफ ब्रेकआउट नहीं करके ऊपर की तरफ किया। ब्रेकआउट के बाद में सीधे प्राइस हमारा अभी तक जो चल रहा है इसके अंदर के जो मूवमेंट्स हैं ये हमारी रेंजेस के अपसाइड में ही प्राइस ट्रेवल कर। अब ये थर्ड एंड लास्ट एग्जांपल है रिजेक्शन के साथ में स्मार्ट मनी की प्रेजेंस को आइडेंटिफाई करने का। लास्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया था उसमें एक पिन बार के अपोजिट डायरेक्शन में किस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, ये हमने उसका आपको रनिंग मार्केट में ट्रेड करके दिखाया था। अपोजिट डायरेक्शन में पिन बार को कैसे हम लोग ट्रेड कर सकते हैं, ट्रेड भी एग्जीक्यूट किया था।
इस तरह से पिन बार को कैसे हम पिन बार के डायरेक्शन में, अब जैसे यहाँ पर क्या हुआ ना, एक बियरिश पिन बार बनी, अप से डाउन साइड की तरफ एक रिजेक्शन हमें मार्केट शो कर रही है। सिंपली हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, इस डायरेक्शन को देख लेते हैं। लेकिन यहाँ पर कंडीशन एक ये होती है कि जिस भी डायरेक्शन से पिन बार आपकी रिजेक्ट होगी वो आपका एक प्री डिफाइंड लेवल होगा, तभी हम उस पिन बार को एक आइडियल पिन बार मानते हैं। वरना ऐसा नहीं कि कहीं पर भी पिन बार बनी उसके नीचे या ऊपर में आपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। पिन बार का यूज़ तभी होगा जबकि हायर टाइम फ्रेम की रीडिंग आपकी बिल्कुल परफेक्ट है, तभी आप पिन बार का यूज़ करो। इसके बाद में फिर पिन बार के जितने बेनिफिट्स हैं वो सारे के सारे आपको मिलेंगे। इंडिविजुअली कहीं पर भी पिन बार आपको मिली, ऊपर से नीचे की तरफ इसने एक मूव दिखा दिया, आपने सोचा कि अरे वाह पिन बार मिल गई, थोड़ी देर प्रॉफिट, बाद में स्टॉप लॉस हिट। तो यहाँ पर रीज़न ये होता है स्टॉप लॉस हिट होने का कि आपने पिन बार का सही जगह पर यूज़ नहीं किया। एक रिजेक्शन कैंडल का ठीक तरह से यूज़ करो, मार्किंग करो एंड मार्किंग करने के बाद में फिर बहुत हद तक चांसेस आर वेरी हाई कि प्राइस आपका आपके डायरेक्शन में मूव करे। और नीचे के कोई भी आप सपोर्ट एरिया फाइंड करोगे, सपोर्ट एरिया इसके पास में अपने टारगेट्स, या तो ये कोई कैंडल्स हो सकती हैं या फिर कोई आपका गैप फिलिंग हो सकती है कि प्राइस ने गैप फिल किया, यहाँ से हम लोग चुपचाप बाहर निकल गए। कंटिन्यू एक ही सिस्टम को फॉलो करते हुए काम करोगे ना, आपको कुछ बेनिफिट्स मिलेंगे। वरना ऐसा नहीं कि आज एक सिस्टम, कल दूसरा सिस्टम, आज प्राइस एक्शन तो कल इंडिकेटर पर आ गए, आज इक्विटी कर रहे हैं तो फिर हम कल ऑप्शंस पर चले गए, आज ऑप्शंस कर रहे हैं तो फिर हम करेंसी पर चले गए। बस जहाँ जो जो मन हुआ वही स्टार्ट कर दिया हमने कहा। आई होप कि सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। और ये तीन टेक्निक्स बताई हैं, हो सकता है जिस तरह से जिस वे में हमने समझाया काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई हों और पॉसिबिलिटीज़ भी हैं कि हो सकता है काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर ना भी हुई हों। अगर क्लियर नहीं हुई तो ये हमारी मिस्टेक है। कुछ भी अगर आपको डाउट होता है, कुछ क्वेश्चन होता है तो कमेंट बॉक्स में आप टाइप कर दो, उसका रिप्लाई आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट मिल जाएगा। Okay, so thank you and I hope कि आज की वीडियो से ज़रूर कुछ ना कुछ आपको समझ में आया होगा, कुछ ना कुछ आपने सीखा होगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.